कितने समय में अपना आइसक्रीम बनके तैयार हो जाता है दोस्तों, ये लाइव वीडियो के अंदर आपको दिखा रहे हैं दोस्तों। आप देखिए इस तरह से आपको मटेरियल को फिलअप करना है।
बीस मिनट में आपकी
आइसक्रीम बनके तैयार हो जाती है। अगर इसको टाइमिंग बढ़ाना है और कम करना है तो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। ये मशीन को ऑफ करना है ऑफ कर सकते हो। अगर मशीन को धोना है, वॉश करना है तो पानी डाल के बटन दबाएंगे, पूरी मशीन अच्छे से क्लीन हो जाएगी। और फ्रीज है, ये बटन दबा के आप मशीन में से आइसक्रीम तैयार अपना क्या बन के निकला है।
कर सकते हैं
देखिए दोस्तों, आइसक्रीम प्रॉपरली बन के तैयार हो चुका है मशीन के अंदर। आप देखिए बेहतरीन क्वालिटी का आइसक्रीम बन के तैयार हो चुका है दोस्तों। अभी इसके अंदर से हम यहाँ से बेहतरीन क्वालिटी का आइसक्रीम बनके तैयार है। इस तरह से आपका डब्बी बना है। उसके बाद जो फ्लेवर का आपको टॉपिंग सेट करना है, जैसे कि चॉकलेट है तो इस तरह से आप इसमें चॉकलेट डाल के इसको डब्बी को डीप फ्रीज में स्टोर कर सकते हो दोस्तों। आप देखिए, welcome to dolphin appliance, आप सभी का खूब खूब स्वागत है डॉल्फिन अप्लायंस में। दोस्तों आज की video special ice cream factory, घर बैठे छोटी सी जगह में खुद का आइसक्रीम फैक्ट्री स्टार्ट करे दोस्तों। कम लागत, कम इन्वेस्ट के अंदर, कम बजट के अंदर खुद की आइसक्रीम फैक्ट्री। आप बाजार में आइसक्रीम खाते होगे, बड़े बड़े कप रहते, कौन रहते, वाडिला कंपनी, हेमोर कंपनी, ऐसे अलग अलग ब्रांड्स का आप कौन घर पे या प्याली लेके खाते होगे। तो इस तरह का खुद का एक आइसक्रीम का फैक्ट्री बनाए दोस्तों। इतनी छोटी सी मशीन लेके, स्मॉल साइज की मशीन लेके खुद का आइसक्रीम का फैक्ट्री शुरू करें। वीडियो के अंदर पूरी डिटेल, पूरी जानकारी देंगे। एक कप कितने में पड़ेगा, कितने में बिकेगा, कैसे मशीन में डालना है, कैसे जमाना है, प्लस इसका मटेरियल कैसे बनाना है। वीडियो को स्टार्ट से लेके अंत तक देखिए, तभी आपको मालूम होगा कि इसमें प्रॉफिट क्या है और कैसे बनती है और कैसे छोटी सी जगह और स्मॉल एरिया के अंदर आप मशीन को स्टार्ट कर सकते हो और मशीन कितने की है, हर एक डिटेल्स वीडियो के अंदर जानकारी देंगे। टाइम के गवाए बिना वीडियो को स्टार्ट कर लेते दोस्तों। एक बार सबसे पहले हम आपको बता देते दोस्तों इसका रॉ मटेरियल। ये हमारे पास पाउडर पड़ा हुआ रेडी दोस्तों। इस तरह का रॉ मटेरियल तैयार मिल जाएगा बाजार में से। पैकेट किलो के ऊपर पैकेट मिलता है दोस्तों। एक किलो का पाउडर है दोस्तों। ये वेनिला का फ्लेवर है। इसके अंदर अलग अलग आठ तरीके का फ्लेवर आता है। Vanilla, strawberry, chocolate, butterscotch, blueberry, black currant, काला खट्टा, अलग अलग तरह का फ्लेवर आता है। प्लस ये पाउडर आपको यूज नहीं करना है, होममेड रेसिपी यूज करना है, जैसे कि मलाई रबड़ी है, होममेड आपके तरीके से बनाया हुआ फ्लेवर यूज करना है तो भी आप ये मशीन के अंदर डाल सकते हो। प्लस मशीन के अंदर ड्राई फ्रूट से फ्रेश फ्रूट है, जैसे कि मैंगो का फ्लेवर आपके पास है तो मैंगो के पीसेस करके भी डाल के फ्रेश मैंगो आइसक्रीम बनाना है तो भी आप ये मशीन के अंदर बना सकते हो। एकदम आसान और इजी तरीका है, कोई हेडेक वाली बात नहीं है दोस्तों। कोई भी छोटे बच्चे को भी एक बार समझा देंगे तो वो भी आपको ऑपरेट करके प्रोसेस करके पूरे दिन में मटेरियल निकाल के देगा दोस्तों। तो इस तरह से आपको एक किलो पाउडर रहेगा और चार लीटर दूध लेना है बाजार से। मिल्क जो बाजार में मिल्क मिलता है, फुल फैट है, क्रीमी है, कैसा भी आप मिल्क ले सकते हो और इस तरह से चार लीटर बाउल में फिलअप कर सकते हो। उसके बाद एक किलो पाउडर डाल के ब्लेंडर मिक्स करके रेडी कर सकते हो। फिलहाल हमारे पास यहाँ पे मटेरियल रेडी करके पड़ा हुआ है दोस्तों। आप देखिए ये तकरीबन चार लीटर जितना मटेरियल हमारे पास तैयार है। मशीन यहाँ पे प्रिपेयर है, चालू है, तैयार मटेरियल बनाने के लिए रेडी है। कितना आसान तरीका है दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिए तभी आपको मालूम होगा कितना आसानी से इसमें मटेरियल बन रहा है। सबसे पहले मशीन पूरी स्टार्ट है। वॉशिंग अगर यहाँ पे सब मोड़ दिए गए, जूम करके बताइए हमारे व्यूअर्स को। यहाँ पे आप इसको बीस मिनट्स का टाइमर है, बीस मिनट में आपकी आइसक्रीम बनकर तैयार हो जाती है। अगर इसको टाइमिंग बढ़ाना है और कम करना है तो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। ये मशीन को ऑफ करना है ऑफ कर सकते हो। अगर मशीन को धोना है, वॉश करना है तो पानी डाल के बटन दबाएंगे, पूरी मशीन अच्छे से क्लीन हो जाएगी। और फ्रीज है, ये बटन दबा के आप मशीन में से आइसक्रीम तैयार अपना कर सकते हैं दोस्तों। मटेरियल यहाँ पे आपको ढक्कन खोलना है और यहाँ पे मटेरियल को सर्विंग करना है। फिलहाल हमारे पास जो रेडी मटेरियल हमने वेनिला का फ्लेवर बना के रखा है दोस्तों, आपके सामने इसको फिलअप करेंगे। ये आप देखिए इस तरह से हम मटेरियल को इसमें फिलअप करेंगे टैंक में। आप देखिए कितने समय में अपना आइसक्रीम बनके तैयार हो जाता है दोस्तों। ये लाइव वीडियो के अंदर आपको दिखा रहे हैं दोस्तों। आप देखिए इस तरह से आपको मटेरियल को फिलअप करना है और मटेरियल मैक्सिमम यहां तक ही फिल करना है। यहाँ पे मैक्स का एरो दिया गया दोस्तों, तो यहां से आपको ज्यादा फिल नहीं करना है दोस्तों। ऑलरेडी हमने मैक्स के लेवल तक इसको फिलअप कर दिया है दोस्तों। आप देखिए उसके बाद यहाँ पे हम इसका ढक्कन दबा देंगे, इसको बंद कर देंगे और मशीन को आइसक्रीम जमने के लिए चालू कर देंगे दोस्तों। आप देखिए यहाँ पे फ्रीज का बटन है, हम मशीन में दबाएंगे, बटन दब चुका है दोस्तों। बीस मिनट का टाइमर चालू हो चुका है दोस्तों। ये बीस मिनट्स के अंदर अपनी बेहतरीन क्वालिटी की आइसक्रीम बनके रेडी हो जाएगी। फिर यहाँ पे हेड दिया गया, इससे निकाल के आप इस तरह का डब्बिया बना सकते हो दोस्तों। जो बाजार में बीस बीस रुपए का डब्बी मिलती है, ये डब्बी बनाने का खर्चा आपको छह से सात रुपए में गिरेगा। डब्बी के मटेरियल, मिल्क पाउडर, इलेक्ट्रिक सब मिला के इसके ऊपर आप अपनी कंपनी के नाम का स्टिकर, अपना ब्रांडिंग करके भी बाजार में आसानी से इसको बेच सकते हैं दोस्तों। बीस मिनट के बाद हम आपके सामने फिर से लौटते हैं, बनाने के लिए तैयार करके आइसक्रीम कैसे कप में भरना है हर एक जानकारी वीडियो में देंगे। Thank you. Ice cream बनके रेडी हो चुका है दोस्तों, बेहतरीन क्वालिटी का आइसक्रीम बनके रेडी हो चुका है। हमने इसमें जो डाला था दोस्तों, हमने इसमें जो डाला था इस तरह का मिल्क डाला था। देखिए हमारे पास ये मिल्क है, ये लिक्विड डाला हुआ था। इस तरह का मिल्क हमने ये मशीन के अंदर सप्लाई किया था। अभी मशीन के अंदर जो रेडी हुआ है आप देख सकते हो उसका टैंक ऊपर से, आप देखिए ये क्या बन के निकला है। देखिए दोस्तों आइसक्रीम प्रॉपरली बन के तैयार हो चुका है मशीन के अंदर। आप देखिए बेहतरीन क्वालिटी का आइसक्रीम बन के तैयार हो चुका है दोस्तों। अभी इसके अंदर से हम यहां से सर्विंग लाइन है इसका, यहां से आप इसको आइसक्रीम को रिमूव कर सकते हो दोस्तों। आप देखिए अगर आपको एक एक डब्बिया भरना है, इसको बड़ा बाउल भरना है तो बड़ा बाउल भर सकते हो, लेकिन इस तरह से आप एक एक डब्बी भरना है तो इसे इस तरह से एक एक डब्बी भी आप भर सकते हैं। देखिए जूम करके दिखाइए हमारे व्यूअर्स को, आप देखिए बेहतरीन क्वालिटी का आइसक्रीम बनके तैयार है। इस तरह से आपका डब्बी बना है। उसके बाद जो फ्लेवर का आपको टॉपिंग सेट करना है, जैसे कि चॉकलेट है तो इस तरह से आप इसमें चॉकलेट डाल के इसको डब्बी को डीप फ्रीज में स्टोर कर सकते हो दोस्तों। आप देखिए इसका ढक्कन लगाने के अगर आपको ब्रांडेड कंपनी के नाम से बेचना है दोस्तों तो इस तरह से आप मशीन के ऊपर, बॉडी के ऊपर स्टिकर लगा सकते हो। यहाँ पे आप देखिए स्टिकर लगा के खुद की ब्रांड का नाम का लगा के डीप फ्रीज में स्टोर कर सकते हो। पाँच सौ, हजार, दो हजार डब्बिया अलग अलग फ्लेवर का बना के शेयर कर सकते हो दोस्तों। इस तरह से आपका खुद का काफे और इस तरह से आपको पूरा बाउल भरना है। एक टैंक रहता है हमारे पास, इसका टैंक अगर आपको पूरा भरना है तो इस तरह से आप टैंक भी भर सकते हो। देखिए टैंक में आपको बना के अलग अलग रेसिपी, अलग अलग फ्लेवर्स डालना है तो इस तरह से आप इसमें टैंक में भी आइसक्रीम निकाल सकते हो। देखिए दोस्तों कितना बेहतरीन आइसक्रीम बन के पूरा टैंक लेके फ्री डीप फ्रीजर में आपको अगर स्टोर करना है तो इस तरह से आप डीप फ्रीजर में स्टोर कर सकते हो। एक कप आपको छोटा बनाने का खर्चा तकरीबन पांच से छह रुपए में गिरेगा दोस्तों। ये आप देखिए बेहतरीन क्वालिटी का वेनिला का आइसक्रीम निकल के तैयार है, रेडी हो चुका है। हमने सर्विंग निकाल दी है इसको, टब को पूरा। इसके ऊपर अलग से आपको कोई टॉपिंग्स डालना है। देखिए कितना स्मूथ ही आइसक्रीम है, बेहतरीन क्वालिटी का स्मूथ ही आइसक्रीम है। देखिए क्वालिटी देखिए आइसक्रीम का, अब देखिए तो घर बैठे दोस्तों छोटी सी जगह में कम इन्वेस्ट कम लागत के अंदर खुद की एक ice cream factory बना के बाजार में इसको पैकेजिंग करके सेल कर सकते हो दोस्तों। या तो अगर आपका कोई काफे है, वाडीलाल वेनिला का आपके पास आपके पास कोई काफे है, कोई फ्रीज है आपके पास दोस्तों, तो फ्रीजर में उसको इस तरह से टैंक में अलग अलग फ्लेवर का रख करके क्यूबिंग में निकाल के कस्टमर को, ग्राहक को आप जैसा चाहे वैसा आइसक्रीम बना के दे सकते हो।
या तो अगर फ्रीज है।
हर लोट के अंदर दो या तीन लीटर का लोट बनेगा वेनिला, उसके बाद चॉकलेट, बटर स्कॉच, मैंगो, अलग अलग फ्लेवर का आप क्यूबिंग बना के निकाल सकते हो। तो इस तरह की दोस्तों बेहतरीन। और मशीन की दोस्तों प्राइस और कीमत की हमने बात की थी दोस्तों, तो मशीन की प्राइस और कीमत आपको ये मशीन है एक लाख पांच हजार रुपए कीमत है, आफ्टर डिस्काउंट आपको नाइन्टी थाउजेंड रुपीज नब्बे हजार रुपए में मशीन दी जाएगी दोस्तों। मशीन की ज्यादा डिटेल ज्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट करके हर एक डिटेल जानकारी फंक्शन ले सकते हो। Thank you, thank you for watching.